हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू इस्टेटी विद्ध ग्यान प्रकास तो बात करेंगे प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीड के बारे में यहाँ पर जो नियम है वो बदल गए हैं अब कई लोगे कमेंड करेंगे कि सर एजुकेशनल चैनल पर आप प्रधान मंत्री पास चोजना है उसमें eligibility क्या होती है यह examically भी important है general awareness भी important है और अगर आपके घर के आसपास आपके गाउं में आपके परचितों में कोई ऐसा व्यक्ति है जो की पात्र है और उसके पास घर बगरा नहीं है उसकी आप help कर देंगे तो निश्चित रूप से आपको भी इसका प्रतिफल मिलेगा क्योंकि दोस्तों इस दुनिया में अच्छाई फैलाने से अच्छाई और बुराई फैलाने से बुराई ही वापस मिलती है चार वेद शास्त्र में लिखी ये बाते दोएं दुख दीने दुख होता है सुक दीने शुक होएं तो जो आप पैदा करेंग है फ्रीज है बाइक है 15,000 रुपे तक वेतन है तो भी प्रधान मंत्री आवाश यूजना का लाभ उसे मिलेगा प्रधान मंत्री आवाश यूजना ग्रामीड की पातरता सुचिक नियमों में बदलाओ किया गया है तो क्या बदलाओ हुए हैं आईए एक बार देख लेते हैं अच्छा तो देखो मकान बनाने के लिए तीन किस्तों में मिलते हैं एक लाग बीज या रुपे चालेज या रुपे की पहली किस्ता आती है फिर ये देखा जाता है कि आपने कितना काम किया उसके बाद दूसरी किस्ता आती है फिर तीसरी किस्ता आती है तो सासन के नए न ग्रामेड के लिए कोई website नहीं होती है जिस पर आप आवेदन कर पाएं सहरी के लिए website रहती है तो प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामेड की पात्रा सुची के नेमों में बदलाव किया गया है नई आवास नेती के अनुसार अब अगर किसी के पास freeze है freeze बहुत कामन पात्र माना जाता था लेकिन अब जिनके पास freeze बाइक है 15,000 रुपे तका वेतन है उनको भी PM आवास का लाव दिया जाएगा तो केंद के ग्रामेड विकास मंत्राले ने PM आवास योजना ग्रामेड के लिए नए नियम बनाए है किसी के पास तीन या चार पहिया मोटराइ मोटराइश्ड वहान है तो उस परीवार को पात्र नहीं माना जाएगा क्रिसी क्यों कलिए अगर आप ट्रेक्टर है या कोई भी 3,4 पहिया वहान है तो भी आप पात्र नहीं होंगे 15,000 रुपे तक अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो भी आप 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 पात्र हों आएकर्व व्यावसाइक कर जमा करने वाले धाईक एकड़ सिंचित और पांच एकड़ या इससे अधिक असिंचित भूमी वाला परिवार भी आप पातरता की स्रेणी में आएगा तो इस प्रकार से जो निमॉली है आप उन्हें से पढ़ सकते हैं और ये पूरी डिटेल में आपको सेर कर दूँगा इस्टेडी विद ग्यानप्रकास डॉट कॉम पर वहाँ पर जाकर भी आप इसे पढ़ सकते हैं तो फिलाल अब जो सर्वे है स्टार्ट कर दिया गया है और इसके लिए टीम में भी बनाई गई हैं जहाँ पर जो सेक्रेटरी हैं अकेले हैं अगर उनकी जिम में कई गाउं हैं तो वहाँ पर वो अन मतलब जो सहाय करमचारी होंगे उनकी हल्प लेंगे पांच वर्स का विस्तार दिया गया इस योजना के अंतर गया है 2011 के सामाजिक और आर्थिक सर्वे और 2019 के आवास प्लस की सर्वे सुची में नाम होने के बाद भी लाभ पाने से बंचित रह ग बात है तो फिला फ्रेंट्स यह जांकारी आपके काफी एहम है इसे लाइक और श्रीक जरूर किजिएगा आपका बहुत-बहुत धन्यवाद थेंक्यूद